हेलो बच्चों, मेरा नाम है Robin और हम लोग पढ़ रहे हैं chapter number four structure of atom. और पिछली क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था कि डिफरेंट साइंटिस्ट ने डिफरेंट एटॉमिक मॉडल दिए थे एटम्स के, और लास्ट मॉडल जो एक्सेप्ट हुआ था वो हुआ था नील बोर्स का, जो ये कह रहा था कि हमारे पास एटम दो पार्ट में डिवाइड होता है, एक न्यूक्लियस और दूसरा इलेक्ट्रॉन्स। और न्यूक्लियस में क्या प्रेजेंट होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन प्रेजेंट होते हैं। और जैसा कि हमें पता है कि एटम का जो मास होता है वो मेनली किसकी वजह से होता है? प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की वजह से। इलेक्ट्रॉन का मास नेग्लिजिबल होता है, ना के बराबर होता है। तो अगर प्रोटॉन और न्यूट्रॉन न्यूक्लियस में प्रेजेंट हैं तो मैं ये कह सकता हूँ कि एटम का सारा मास कंसंट्रेटेड होता है इस न्यूक्लियस के अंदर। न्यूक्लियस बहुत ज़्यादा हैवी होता है। ओके, उसके बाद हमने क्या पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो रिवॉल्व करते हैं अराउंड द न्यूक्लियस. ओके, कि एटम के अंदर जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं वो क्या करते हैं? रिवॉल्व करते हैं अराउंड द न्यूक्लियस. मतलब कुछ इस तरह से क्या करेंगे, ये रिवॉल्व करेंगे। और हमने ये भी पढ़ा था कि जो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जैसे कि प्लैनेट्स होते हैं, प्लैनेट्स क्या करते हैं? सन के अराउंड रिवॉल्व करते हैं फिक्स ऑर्बिट के अंदर। उसी तरह से इलेक्ट्रॉन्स भी क्या करते हैं, एक फिक्स ऑर्बिट में, ये क्या कहलाता है? ऑर्बिट कहलाता है। जो डॉट डॉट लाइन यहाँ पे है ये क्या कहलाता है? ऑर्बिट। तो ये जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इस ऑर्बिट में क्या करते हैं? रिवॉल्व करते हैं चारों तरफ एटम के न्यूक्लियस के ये रिवॉल्व करते रहते हैं। ओके, और उसके बाद हमने ये भी पढ़ा था कि इनको ऑर्बिट या फिर शेल या फिर एनर्जी लेवल भी बोला जाता है। और एनर्जी लेवल क्यों बोला जाता है कि इनके पास फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी होती है। लेवल वन में जो इलेक्ट्रॉन्स हैं इनकी एनर्जी फिक्स है, लेवल टू में जो हैं इनकी एनर्जी फिक्स है, लेवल थ्री में भी एनर्जी फिक्स है इनके पास। ओके, लेकिन क्या होता है कि जो लेवल थ्री में है उनके पास जो इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी एनर्जी ज़्यादा होती है लेवल टू के इलेक्ट्रॉन से, और जो लेवल टू में इलेक्ट्रॉन्स हैं उनकी एनर्जी ज़्यादा होती है लेवल वन के इलेक्ट्रॉन से। मतलब जैसे जैसे एनर्जी लेवल बढ़ता जाता है वैसे वैसे इलेक्ट्रॉन्स की एनर्जी भी इंक्रीज होती जाती है। ओके, इसलिए इनको क्या बोला जाता है? एनर्जी लेवल बोला जाता है। ओके, तो अब क्वेश्चन आता है कि मान लीजिए कि हमारे पास ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स हैं, मान लिया हमारे पास किसी एटम में ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं, तो इन इलेक्ट्रॉन्स को हम इन ऑर्बिट्स में डिस्ट्रीब्यूट कैसे करेंगे? तो क्या मैं ये मान के चलूं कि पहले ही ऑर्बिट में मैं ट्वेंटी के ट्वेंटी इलेक्ट्रॉन्स फिल कर दूं, या फिर मैं ये मान के चलूं कि एक काम करते हैं, कुछ ऐसा कर लेते हैं कि इसमें सेवन इलेक्ट्रॉन्स फिल कर दिए, इसमें एट इलेक्ट्रॉन्स फिल कर दिए, इसमें फाइव इलेक्ट्रॉन्स फिल कर दिए। तो क्या मतलब हमारी मर्जी है कि हम अपने हिसाब से जैसे चाहें वैसे इलेक्ट्रॉन फिल कर सकते हैं? नहीं, इलेक्ट्रॉन फिल करने का हमारे पास रूल होता है और वो रूल हम अब आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं। ओके, तो स्टार्ट करते हैं। How are electrons distributed in different orbits और शेल, कि कैसे कैसे इलेक्ट्रॉन्स को ऑर्बिट्स में डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है।
तो ये है हमारे पास rule number one. The maximum number of electrons present in a shell is given by the formula, typing error है ये, ये हमारे पास होता है two N square. Okay, the maximum number of electrons present in a shell is given by the formula two n square, where n is the orbit number और energy level index, that is one two three. ठीक है, तो हम लोगों ने क्या पढ़ा था कि जो ऑर्बिट उनकी नंबरिंग की हुई थी हम लोगों ने, जैसे n is equal to one मतलब first orbit, n is equal to two मतलब second orbit, n is equal to three मतलब थर्ड ऑर्बिट, इस तरह से हमने सबकी नंबरिंग की हुई थी। तो ये कह रहा है कि किसी ऑर्बिट में maximum number of electrons calculate करने का फॉर्मूला हमारे पास होता है टू एन स्क्वायर। ओके, इसका मतलब ये हुआ कि फर्स्ट ऑर्बिट में मैक्सिमम नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स कितने आ सकते हैं, टू आ सकते हैं। फॉर्मूला क्या होता है, टू एन स्क्वायर। ओके, और फर्स्ट ऑर्बिट का मतलब क्या, n is equal to one. तो जैसे ही मैंने यहाँ पे n is equal to one put किया तो मुझे क्या पता लगा कि फर्स्ट ऑर्बिट में टू इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं मैक्सिमम। मैं पहले ऑर्बिट के अंदर दो इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा फिल नहीं कर सकता, और फर्स्ट ऑर्बिट को के शेल भी बोला जाता है। ओके, अब बात करते हैं सेकंड ऑर्बिट की। सेकंड ऑर्बिट मतलब क्या हो गया, n is equal to two. तो अगर जैसे ही मैंने ये पुट किया n is equal to two इस फॉर्मूले में, तो मेरे पास क्या बना, एट। इसका मतलब सेकंड ऑर्बिट में आठ से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स नहीं आ सकते। ओके, थर्ड ऑर्बिट मतलब क्या, n is equal to three. तो जैसे मैंने इस फॉर्मूले में n is equal to three put किया तो मेरे पास क्या आया, एटीन। इसका मतलब थर्ड ऑर्बिट में मैं अट्ठारह इलेक्ट्रॉन से ज़्यादा फिल नहीं कर सकता। और इसी तरह से फोर्थ ऑर्बिट मतलब क्या, n is equal to four. और जैसे ही मैंने इसको फॉर्मूले में पुट किया वैल्यू को तो मेरे पास आया थर्टी टू। इसका मतलब फोर्थ ऑर्बिट में मैं थर्टी टू से ज़्यादा इलेक्ट्रॉन्स फिल नहीं कर सकता। तो कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है, तो मैं थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर देता हूँ। आप ये मान के चलिए कि ऑर्बिट मतलब क्या है, क्लास। ठीक है, ऑर्बिट का मतलब क्या हो गया, क्लास। तो ये मेरे पास क्या हो गया, क्लास, क्लासरूम, है ना। ऑर्बिट का मतलब हो गया क्लासरूम, और इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या हो गया, स्टूडेंट्स। इलेक्ट्रॉन्स का मतलब क्या हो गया, स्टूडेंट्स। तो ये कह सकते हैं कि आपके पास कुछ स्टूडेंट्स गिवन होंगे, ठीक है, वो कितने भी हो सकते हैं, एक स्टूडेंट हो सकता है, दो स्टूडेंट हो सकते हैं, दस स्टूडेंट हो सकते हैं, बीस स्टूडेंट हो सकते हैं, जितने भी स्टूडेंट्स आपके पास हो। और आपको बोल दिया जाए कि आपको क्या करना है, इनको क्लासरूम्स में बैठाना है, ठीक है, क्लासरूम्स के अंदर इनको आपको बैठाना है। तो अब आपको पता है कि पहले क्लासरूम में मैक्सिमम आप दो स्टूडेंट्स को बैठा सकते हैं। फॉर्मूला क्या है आपके पास, टू एन स्क्वायर। तो क्लासरूम नंबर वन मतलब क्या, N is equal to one. जैसे ही आपने N is equal to one रखा तो आपको पता लग गया कि पहले क्लासरूम में मैं मैक्सिमम दो बच्चों को बैठा सकता हूँ, दूसरे क्लासरूम में मैं मैक्सिमम आठ बच्चों को बैठा सकता हूँ, तीसरे क्लासरूम में मैं मैक्सिमम अट्ठारह बच्चों को बैठा सकता हूँ। ठीक है, सिंपल।
तो ये हमारे पास तरीका होता है। ओके, उसी तरह से अगर फोर्थ क्लासरूम होता तो उसमें मैं मैक्सिमम 32 स्टूडेंट्स को बैठा सकता था। तो ये हमारे पास फर्स्ट रूल होता है। ओके, ऐसे तरीके से करेंगे तो अच्छे से आप फिल कर लेंगे। ओके, अगला रूल हमारे पास आता है the maximum number of electrons that can be accommodated in the outermost orbit is eight. कि जो हमारे पास आउटर मोस्ट ऑर्बिट होगा उस एटम का, उसमें मैं मैक्सिमम आठ स्टूडेंट्स को ही बैठा सकता हूँ। ये रूल होता है। और थर्ड रूल क्या कहता है, electrons are not accommodated in a given shell unless the inner shells are filled. जब तक कि आप अंदर की शेल्स को नहीं भर देते, फिल नहीं कर देते, आप नेक्स्ट रूम में नहीं जा सकते, नेक्स्ट लेवल पे नहीं जा सकते। ठीक है कि जब तक आप फर्स्ट क्लासरूम में बच्चों को नहीं बैठा देते, आप सेकंड क्लासरूम में नहीं जा सकते। आप डायरेक्टली जंप नहीं कर सकते कि सर मैंने तो क्या करा, थर्ड रूम में डायरेक्टली बैठा दिया, फर्स्ट और सेकंड रूम को खाली छोड़ दिया। नहीं, आपको पहले फर्स्ट क्लासरूम में बच्चों को बैठाना होगा, फिर सेकंड क्लासरूम में और फिर थर्ड क्लासरूम में। सिंपल। ओके, तो अब मैं कुछ यहाँ पे एग्जाम्पल्स लेने वाला हूँ और पहला एग्जाम्पल हमारे पास है हाइड्रोजन का। हाइड्रोजन के पास सिर्फ और सिर्फ एक ही इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट होता है, तो आप ये कह सकते हैं कि हाइड्रोजन के पास एक ही स्टूडेंट है बैठाने को। अब हमें बहुत अच्छे से पता है कि सबसे पहले मुझे बच्चे को कहाँ पे बैठाना पड़ेगा, क्लासरूम नंबर वन में। ठीक है, तो मेरे पास स्टूडेंट कितने हैं, सिर्फ एक ही है, और मुझे पता है कि क्लासरूम नंबर वन मतलब के शेल के अंदर क्लासरूम नंबर वन में कैपेसिटी कितनी है, दो बच्चों को बैठाने की, लेकिन मेरे पास कितने बच्चे हैं, एक ही बच्चा है बस। तो मैंने क्या करा, उस स्टूडेंट को बैठा दिया क्लासरूम नंबर वन के अंदर। ठीक है, तो ये हमारे पास हो गया atom, atomic structure of hydrogen. ठीक है, जिसमें सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस है, और इसके बाहर क्या है हमारे पास, ऑर्बिट, और फर्स्ट ऑर्बिट में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, एक इलेक्ट्रॉन है। ओके, और ये सब एटॉमिक स्ट्रक्चर आपको अपनी कॉपी में ड्रॉ करने हैं, तो अच्छे से ड्रॉ कीजिएगा ताकि आपको भी समझ में आए और मुझे भी समझ में आए जब कॉपी चेक होगी। ओके, अच्छा, नेक्स्ट एग्जाम्पल मैंने लिया हीलियम। हीलियम के पास इलेक्ट्रॉन्स होते हैं दो। इसका मतलब आप ऐसा कह सकते हैं कि अब हमारे पास दो स्टूडेंट्स हैं जिसको मुझे क्लासरूम के अंदर बैठाना है। तो मैंने क्या किया, मैंने चेक किया classroom number one. Classroom number one की कैपेसिटी कितनी है, दो स्टूडेंट्स की, और मेरे पास स्टूडेंट्स भी कितने हैं, दो हैं। तो अगर मैं पहले क्लासरूम में मैक्सिमम दो बच्चों को बैठा सकता हूँ और दो ही बच्चे हैं, तो मैंने क्या करा, बैठा दिया दोनों के दोनों स्टूडेंट्स को मैंने क्लासरूम नंबर वन में बैठा दिया। इसका मतलब पहले ऑर्बिट के अंदर मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन्स आ सकते हैं, दो, और मेरे पास इलेक्ट्रॉन्स भी कितने हैं, दो, तो मैंने उन दोनों इलेक्ट्रॉन्स को फिल कर दिया पहले ऑर्बिट के अंदर, और ये हमारे पास क्या है, हीलियम का न्यूक्लियस हो गया। ओके, तो ये हमारे पास हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ हीलियम। इसे क्या बोला जाता है, electronic configuration. Electronic configuration, G U R A T I O N, configuration. ठीक है, स्पेलिंग आप देख लीजिएगा, ठीक है। आ, थोड़ा यहाँ पे लिखने में परेशानी आ रही है पर लिख देता हूँ, electronic configuration, C O N F I G U R A T I O N, electronic configuration, ठीक है। कॉन्फ़िगरेशन मतलब एक तरह से कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन, ओके। अच्छा, उसके बाद हमारे पास आया आ, लिथियम। अब लिथियम के पास कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं? तीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। मतलब आप ये कह सकते हैं कि अब हमारे पास तीन स्टूडेंट्स हैं बैठाने के लिए। अब सबसे पहले मैं किसको चेक करूंगा? क्लासरूम नंबर वन को। क्लासरूम नंबर वन में मैक्सिमम कितने बच्चों को बैठा सकता हूँ? दो बच्चों को। तो दो बच्चों को बैठा दिया। अब कितने बच्चे बच गए? एक, ठीक है। तो क्लासरूम नंबर टू पे गया। क्लासरूम नंबर टू में मैक्सिमम कितने बच्चों को बैठा सकता हूँ? आठ को। लेकिन बच्चे कितने हमारे पास? एक। तो क्या करा, उसको उस क्लासरूम के अंदर बैठा दिया, ठीक है। अब ये मेरे पास हो गया इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ लिथियम, या फिर कह सकते हैं इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ लिथियम, जो मुझे ये कह रहा है कि पहले शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? दो इलेक्ट्रॉन हैं, और दूसरे शेल के अंदर कितने इलेक्ट्रॉन हैं? एक इलेक्ट्रॉन है। और ये मैंने क्या बना दिया, इसका एटॉमिक स्ट्रक्चर, जहाँ पे सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस है, फिर पहले ऑर्बिट के अंदर सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन्स हैं और दूसरे ऑर्बिट के अंदर सिर्फ एक इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। तो ये सभी आपको ड्रॉ करने हैं। अब अगला एग्जाम्पल हमारे पास है ऑक्सीजन का। ऑक्सीजन के पास आठ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, ये लिखा भी हुआ है, ऑक्सीजन के पास आठ इलेक्ट्रॉन होते हैं, ठीक है। तो हमें क्या पता है कि मेरे पास तो स्टूडेंट्स हैं, इलेक्ट्रॉन तो मैं किसी को मान ही नहीं रहा, है ना। तो आठ स्टूडेंट्स हैं, इनको क्लासरूम में बैठाना है। तो गया पहले क्लासरूम पे, पहले क्लासरूम की कैपेसिटी कितनी है? दो बच्चों की। तो इनमें से मैंने क्या करा, दो बच्चों को वहाँ पे बैठा दिया। बचे कितने? छः। फिर मैं इन छः बच्चों को लेके गया सेकंड क्लासरूम में। सेकंड क्लासरूम की कैपेसिटी कितनी थी? आठ बच्चों की, लेकिन मेरे पास कितने हैं? छः। तो मैंने इन सभी को कहाँ पे बैठा दिया? सेकंड क्लासरूम के अंदर बैठा दिया। तो जो मेरे पास इलेक्ट्रॉनिक डिस्ट्रीब्यूशन बना वो क्या बना? टू कॉमा सिक्स। जो मुझे क्या बता रहा है कि के शेल में कितने स्टूडेंट्स हैं? के शेल में स्टूडेंट्स हैं दो, और एल शेल में कितने स्टूडेंट्स हैं? छः। मतलब पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन है और दूसरे शेल में छः इलेक्ट्रॉन है। One two three four five six, ठीक है। तो ये हमारे पास क्या हो गया? इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ऑफ ऑक्सीजन। और ये हमारे पास क्या हो गया? एटॉमिक स्ट्रक्चर ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। सेंटर में न्यूक्लियस, फर्स्ट ऑर्बिट के अंदर दो इलेक्ट्रॉन और सेकंड ऑर्बिट में सिक्स इलेक्ट्रॉन। ओके, अगला एग्जांपल लेते हैं। तो ये हमारे पास है सोडियम का एग्जाम्पल, और सोडियम के पास इलेक्ट्रॉन होते हैं इलेवन। मतलब अब हमारे पास ग्यारह स्टूडेंट्स हैं जिनको मुझे क्लासरूम के अंदर बैठाना है। तो मैं गया फर्स्ट क्लासरूम में, वहाँ पे कितने बच्चे बैठा सकता हूँ? मैक्सिमम दो। तो मैंने क्या करा, इन ग्यारह में से दो बच्चों को यहाँ पे बैठा दिया, ठीक है। अब बच्चे कितने बच गए मेरे पास? नौ।
फिर मैं गया सेकंड क्लासरूम में। सेकंड क्लासरूम की कैपेसिटी मुझे पता है कितनी है, आठ स्टूडेंट्स की है। अब बच्चे कितने हैं मेरे पास? नौ। तो इन नौ में से आठ को मैंने बैठा दिया इस सेकंड क्लासरूम में। अब कितने स्टूडेंट्स बच गए? एक। अब मैं गया थर्ड क्लासरूम में। थर्ड क्लासरूम में मुझे पता है कैपेसिटी कितने बच्चों की है, अट्ठारह की, लेकिन मेरे पास तो एक ही स्टूडेंट है, तो मैंने उसको वहाँ पे बैठा दिया। इसका मतलब अब मेरे पास जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हुआ वो क्या हुआ, two comma eight comma one. इसका मतलब पहले शेल में दो इलेक्ट्रॉन, दूसरे शेल में आठ इलेक्ट्रॉन और तीसरे शेल में एक इलेक्ट्रॉन। और ये मेरे पास है एटॉमिक स्ट्रक्चर ऑफ सोडियम, जिसको आपको नोटबुक में ड्रॉ करना है। ठीक है, सेंटर में न्यूक्लियस, फर्स्ट ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड ऑर्बिट में आठ इलेक्ट्रॉन, थर्ड ऑर्बिट में दो इलेक्ट्रॉन। ओके, अच्छा, अब अगला एग्जाम्पल हमारे पास है क्लोरीन का। क्लोरीन के पास होते हैं सेवनटीन इलेक्ट्रॉन्स, क्लोरीन के पास सेवनटीन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। अब फिर से मैं क्या करा, मैं आ, क्या मान के चल रहा हूँ, इनको स्टूडेंट्स मान के चल रहा हूँ। पहले क्लासरूम में गया, पहले क्लासरूम की कैपेसिटी कितनी थी, दो बच्चों की। इन सत्रह में से दो बच्चों को यहाँ पे बैठा दिया। अब कितने बच गए मेरे पास, पंद्रह। फिर गया सेकंड क्लासरूम में, सेकंड क्लासरूम की कैपेसिटी कितनी थी, आ, आठ बच्चों की। अब इन पंद्रह में से आठ बच्चों को मैंने यहाँ पे बैठा दिया। अब कितने बच गए मेरे पास, सात स्टूडेंट्स। फिर गया थर्ड क्लासरूम में, थर्ड क्लासरूम की कैपेसिटी कितनी थी, अट्ठारह बच्चों की। उन अट्ठारह में से आ, मतलब सात बच्चे मेरे पास हैं, उन सात बच्चों को मैंने थर्ड क्लासरूम में बैठा दिया। ओके, तो कॉन्फ़िगरेशन मेरे पास क्या हो गया, two comma eight comma seven. Means पहले शेल मतलब के शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं, दूसरे शेल में आठ और तीसरे शेल में सात इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट हैं। और ये मेरे पास हो गया एटॉमिक मॉडल ऑफ, या फिर कह सकते हैं एटॉमिक स्ट्रक्चर ऑफ क्लोरीन, जहाँ सेंटर में क्या है, न्यूक्लियस है, फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन है, सेकंड शेल में आठ इलेक्ट्रॉन है और तीसरे शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं। ठीक है, और अगला एग्जाम्पल हमारे पास आ गया आर्गन का। आर्गन के पास 18 इलेक्ट्रॉन्स प्रेजेंट होते हैं। आपके पास टेबल दी हुई है एनसीईआरटी के अंदर, जहां पे atomic number, number of proton, number of electrons और उन इलेक्ट्रॉन्स को कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया है, वो पूरी टेबल इस टॉपिक में दी हुई है। ठीक है, 18 इलेक्ट्रॉन्स हमारे पास हैं, 18 स्टूडेंट्स हैं। पहले क्लासरूम में गया, कितने बच्चे बैठा सकता हूँ, मैक्सिमम दो, लेकिन मेरे पास तो 18 हैं, तो उन 18 में से दो बच्चों को मैंने पहले क्लासरूम में बैठा दिया। फिर मैं गया दूसरे क्लासरूम में, दूसरे क्लासरूम में मैक्सिमम आठ बच्चों को बैठा सकता हूँ, आठ बच्चों को बैठा दिया। इसका मतलब मैं दस बच्चों को बैठा चुका हूँ। अब कितने बच गए मेरे पास, आठ। अब मैं गया तीसरे क्लासरूम में, तीसरे क्लासरूम में मुझे पता है कैपेसिटी कितनी है, अट्ठारह बच्चों की है, लेकिन मेरे पास तो आठ ही हैं, तो मैंने सबको कहाँ क्या किया, उस थर्ड क्लासरूम में बैठा दिया। तो कॉन्फ़िगरेशन क्या हो गया, two comma eight comma eight, मतलब फर्स्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन, सेकंड शेल में आठ इलेक्ट्रॉन और थर्ड शेल में भी आठ इलेक्ट्रॉन। और ये मेरे पास क्या हो गया, आर्गन का एटॉमिक स्ट्रक्चर।
ठीक है, तो ये तो मैंने कुछ ही यहाँ पे बनाए हैं। तो आप लोगों को एक काम करना है कि आपकी एनसीईआरटी में 18 एलिमेंट्स दिए हुए हैं टेबल के अंदर, उन 18 के 18 एलिमेंट्स के एटॉमिक स्ट्रक्चर आपको ड्रॉ करने हैं, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन आपको खुद से ट्राई करने हैं कि कैसे कैसे बनाया जाता है। बच्चों टेंथ क्लास के अकॉर्डिंग ये टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि अगर आपको नहीं पता कि आ, कितने इलेक्ट्रॉन्स एटम्स के पास प्रेजेंट होते हैं, उनको हम कैसे कैसे डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, तो आपको बहुत परेशानी आने वाली है केमिस्ट्री में टेंथ क्लास में। तो बेटर है आप अभी से इसको अच्छे से प्रैक्टिस कर लीजिए। ओके, तो आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching, bye bye.